सब्सक्राइब करें Sahil free dish YouTube channel को, साथ में बेल का आइकन भी जरूर दबा दें। हेलो फ्रेंड्स, Tiktok को कैसे चलाएं, Tiktok को कैसे फिर से डाउनलोड करें, Tiktok का यूज कैसे करें। मोबाइल में चल नहीं रहा है, मोबाइल में कुछ इस प्रकार के सीन दिखाई दे रहे हैं और कैसे हम दूसरे प्लेटफॉर्म के जो ऐप्स हैं उनको यूज करें। दोस्तों ये ऐसा मैं नहीं कहता, ऐसा आप लोगों ने हमसे तमाम सारे कमेंट्स में पूछे हैं कि साहिल भाई आप हमें बताओ कि कैसे ये चलेगा। तो रुको मेरे भाई, आप इस चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो और इस वीडियो को लाइक ज़रूर करना। और रुको, किसी भी प्रकार का कमेंट करने से पहले भाई की इस वीडियो को पूरा ध्यान से ज़रूर देखना। तो चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों Tiktok को कैसे चलाएं, कैसे डाउनलोड होगा, हमारे मोबाइल में चल नहीं रहा है, हमारे मोबाइल में कुछ ऐसा स्क्रीन आ रहा है, ये आप लोगों ने बोला है। तो खैर ऐसा स्क्रीन सबके मोबाइलों में आ रहा है जो भी इंडिया में है, ठीक है। तो दोस्तों ये Tiktok बंद क्यों हुआ? तो दोस्तों आप लोगों को मालूम है कि किसी भी मोबाइल ऐप को जब हम इंस्टॉल करते हैं और ख़ासकर Tiktok, बीगो और जो भी बहुत सारी जो 59 मोबाइल एप्लीकेशन है, इनको जब हम इंस्टॉल करते थे तो वहाँ पे अलाउ का ऑप्शन आता था, तो हम उसे अलाउ अलाउ कर देते थे। तीन चार मरतबा ये आपकी हर एक चीज़ को में एक्सेस एक्सेस ले लेता था और उसके बाद से जो आपकी जो प्राइवेसी है, जो आपकी जानकारी है, जो आपकी पर्सनल इन्फॉर्मेशन है, वो दोस्तों उनके डाटा में, उनके सर्वर में जाके सेव हो जाता था। तो सरकार को लगा कि भैया देखो जो हमारा इंडियन लोग हैं, इनकी जो प्राइवेसी है ये दूसरे देश को जा रही है और इससे बहुत बड़ा खतरा हो सकता है। तो दोस्तों इसीलिए सरकार ने बहुत ही अच्छा कदम उठाया है और इन सभी एप्लीकेशनों को, चाइनीज़ जितनी भी एप्लीकेशन है, इन सबको बंद कर दिया है। ये तो यहाँ पे आप लोगों ने यहाँ तक बात को पूरी अच्छी तरीके से समझ लिया कि सरकार ने क्यों बंद कराया चाइनीज़ मोबाइल ऐप्स को। बाकी चाइनीज़ मोबाइल ऐप्स बंद हो गए तो अब इसमें हमारा फ़ायदा क्या है? तो दोस्तों हम यूट्यूबर, हम इसलिए कह रहा हूँ कि जितने भी यूट्यूब प्लेटफॉर्म पे जितने भी लोग हैं उनका भला हुआ है। कैसे हुआ है दोस्तों? देखो Tiktok था तो Tiktok पे वेरी इजी तरीके से लोग कोई भी वीडियो भी अपलोड कर, कर लेता था, कोई भी वहाँ पे वीडियो देख भी लेता था। तो दोस्तों उससे प्रभाव क्या पड़ता था, जो यूट्यूब पे जो अच्छे क्रिएटर हैं उनकी वीडियोज़ पे लोग देखते नहीं थे। सारा दिन डेढ़ G B two G B data मिलता था यार, तो Tiktok में लोग देख लेते अगर एक से डेढ़ घंटा तो पूरा डाटा ख़त्म हो जाता था। तो इसीलिए दोस्तों Tiktok की वजह से यूट्यूब हम क्रिएटरों को भी बहुत नुकसान था और जब ये बंद हो गया है तो हम लोगों से ज़्यादा खुश कोई नहीं होगा।
नंबर वन। वहीं पे दोस्तों अब इन टिकटॉकरों का क्या होगा? दोस्तों देखो, टिकटॉकर अब बेरोजगार हो गए हैं भैया। देखो अब ये लोग यूट्यूब पे भी आना चाहेंगे, यूट्यूब के बारे में इनको उतना गणित नहीं मालूम होगा, तो जितने भी ये आ, यूट्यूबर हैं ये लोग क्या करें इन टिकटॉकरों के साथ, इनको क्या करें, अपने साथ काम में लगाएं, ठीक है, अपने घर में काम लगाएं, ठीक है। अब बेरोजगार हैं भैया, और वैसे भी दोस्तों अब ऐसे लोगों को बेरोजगारी भत्ता भी मिलना चाहिए। खैर यार मजाक कर रहा हूँ, आ, ये बेरोजगारी भत्ता वत्ता वाली बात नहीं है। इन लोगों के अंदर ये लोग अगर बाथरूम में भी थे तो भी वीडियो बना लेते थे, सोते थे तो भी वीडियो बना लेते थे, ब्रश कर रहे हैं तो भी ये वीडियो बना रहे हैं। ऐसे ही टिकटॉकर थे और ऐसे क्रिएटर थे। ऐसा नहीं कह रहा हूँ कि सभी थे, यहाँ पे कुछ ऐसे यूट्यूब प्लेटफॉर्म से जुड़े हुए लोग भी वहाँ पे अपने टैलेंट को दिखाते थे, अच्छे खासे मुकाम पे थे वो भी लोग, अच्छे भी क्रिएटर थे। कहने का मतलब ये है टिकटॉक पे, लेकिन उनमें बहुत ज़्यादा टिक टिकटॉक पे बेकार क्रिएटर थे, ठीक है। अब दोस्तों बात करते हैं कि टिकटॉक को कैसे डाउनलोड किया जाए, कैसे चलाया जाए और उसके बाद से बैन होने के बाद कैसे इसका यूज किया जाए। तो मेरे दोस्तों इसका कोई रास्ता नहीं है, टिकटॉक नहीं चलने वाला है। और टिकटॉक जैसी अगर कोई ऐसी वैसी जाने कैसी चाइनीज़ ऐप अगर आपके मोबाइल में हो तुरंत अनइंस्टॉल कर कर लो, क्योंकि दोस्तों चाइनीज़ ऐसे होते हैं कि आपकी पूरी जानकारी हो सकता है आपका पेटीएम, फ़ोन पे और जो भी बहुत सारी चीज़ें होती हैं। आप लोग सतर्क रहिए, ऐसे किसी भी मोबाइल ऐप्स को इंस्टॉल मत कीजिए। और अगर आपके पास टिकटॉक हो अभी तुरंत अनइंस्टॉल कीजिए। बाकी दोस्तों आप लोगों के लिए ये वीडियो थी, कैसी लगी ये वीडियो कमेंट सेक्शन में ज़रूर कमेंट कीजिएगा। और एक बात और बताइएगा आप लोग कि आप लोग खुश हैं या नहीं टिकटॉक बैन होने के बाद।